Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। UGC NET और सेट की तैयारी करने वाले उन तमाम विद्यार्थियों को मैं तरफ मेरी तरफ से मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों, क्योंकि अब आपके सामने UGC NET का जो एग्ज़ाम है दिसंबर 2023 में होने वाला है। इसलिए आप सभी से निवेदन है कि अगर आपने सपना देखा है आने वाले समय में कॉलेज लाइब्रेरियन बनने का, तो आपके लिए एक जो है नेट या फिर आपके स्टेट का सेट एग्ज़ाम पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। और जो भी विद्यार्थी राजस्थान कॉलेज लाइब्रेरियन की तैयारी करना चाहते हैं तो मैं उन सभी से कहना चाहता हूं कि आज से आपका जो है आरपीसी के द्वारा जो है कॉलेज लाइब्रेरियन की जो वैकेंसी आई है दो सौ सैंतालीस पदों पर, उनका जो है एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुका है। आप तुरंत प्रभाव से एप्लीकेशन फॉर्म भर दीजिए। अगर जो भी विद्यार्थी जिसकी एमएलआईएस चल रही है, अर्थात वो एमएलआईएस एपीरिंग वाला है, या जो विद्यार्थी नेट की तैयारी कर रहा है वो भी फॉर्म भर सकता है, क्योंकि विज्ञापन में साफ सुथरा लिखा हुआ है या साफ साफ लिखा हुआ है कि इंटरव्यू से पहले आपकी मास्टर डिग्री और नेट दोनों इंटरव्यू से पहले क्लियर होनी चाहिए दोस्तों। तो ऑब्वियसली ऐसा माना जा रहा है कि जिस तरीके से चुनाव का माहौल बन रहा है राजस्थान में, ऐसा माना जा रहा है कि आपके इंटरव्यू जनवरी 2025 तक होने की संभावना है। तो ऑब्वियसली जनवरी 2025 से पहले कम से कम तीन बार आपके नेट का एग्जाम देने का अवसर आपको मिलेगा। इसलिए आप सभी लोगों से निवेदन है जिनकी एमलिब चल रही है या फिर जो नेट की तैयारी कर रहा है वो तुरंत प्रभाव से आपके फार्म भर दीजिए दोस्तों। Thank you very much. सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने पिछले चौदह महीने से आप जो जिस तरीके से हमें प्रेम और स्नेह दे रहे हैं, इसलिए मैं आपको दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं दोस्तों। आज से हम जो है यूजीसी nta NET और सेट की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए आज ये क्लास लेकर आए हैं। और आज की जो क्लास में हम सबसे पहले जो आपका सेकंड पेपर होता है, second paper in the sense का मतलब जो आपका सब्जेक्ट का जो पेपर होता है, जो सौ क्वेश्चन आते हैं, अर्थात हंड्रेड मार्क्स का जो क्वेश्चन होता पेपर होता है, उसका syllabus आज हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो आइए शुरुआत करते हैं आज का जो यूजीसी nta NET का जो library science का जो syllabus है, उस syllabus के ऊपर हम बिल्कुल विश्लेषण करने वाले हैं, syllabus को एनालिसिस करने वाले हैं, ताकि आपको पता चले कि syllabus के अंदर कौन सा पार्ट सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, किस पार्ट में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या-क्या होता है, उन तमाम जानकारी आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं।
इस क्लास को शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि आगे अभी तक अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो मैं चाहता हूं कि आप हमारे टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है OSI for library science, इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखा है। और इस क्लास के बाद आपको यूजीसी nta NET, ध्यान रखना यूजीसी nta NET का जो syllabus है उस syllabus की जो पीडीएफ है वो पीडीएफ आपको हिंदी और इंग्लिश, ध्यान रखना जो पीडीएफ है आपके syllabus की जो पीडीएफ है हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में हम आपको जो है इस टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे। वहाँ से आप जो है जो है पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना इस टेलीग्राम चैनल से और प्रिंट आउट जरूर निकालिए दोस्तों। जो भी UGC NET SET की तैयारी कर रहे हैं, मैं उन सभी तमाम विद्यार्थियों को कहना चाहता हूं कि आप उस syllabus का प्रिंट आउट निकालिए और प्रिंट आउट निकाल कर जो है syllabus के हिसाब से जो है एक एक टॉपिक को जो है पढ़ना शुरू कर दीजिए दोस्तों। क्योंकि अगर आप syllabus के हिसाब से पढ़ोगे तो आपके सामने syllabus का हर टॉपिक आपके सामने होगा, तो एक एक टॉपिक को अच्छी तरीके से क्लियर कर पाओगे दोस्तों। और जो विद्यार्थी हमारे यहाँ पर इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं, जो विद्यार्थी नए हैं उन सभी विद्यार्थी को मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपके जो जो है फ़ोन के अंदर आप प्ले स्टोर में जाइए और प्ले स्टोर में जाकर आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा ऑनलाइन स्कूल इंडिया। जो हमारे ये लोगो है, ब्लैक कलर का जो लोगो है वो लोगो आएगा और आप हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए और ऐप पर ऐप के अंदर जाकर हमने UGC NET SET का जो कोर्स शुरू किया है, ठीक है ना, उसकी कुछ डेमो क्लासेस है, ठीक है ना दोस्तों। आप हमारे यहाँ पर कुछ डेमो क्लासेस हैं या फिर हम कह सकते हैं फ्री कंटेंट है, जो फ्री कंटेंट आप जाकर देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। फ्री कंटेंट कुछ डेमो क्लासेस है वो आप देख सकते हैं। और अगर आपको मुझसे बात करनी है किसी UGC NET से संबंधित है या कॉलेज लाइब्रेरियन से संबंधित है, अगर आपको मेरे से बात करनी है इस दिए गए नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं, मैं आपको आराम से बात कर पाऊंगा दोस्तों। तो इस क्लास को शुरू करने से पहले मैं सभी विद्यार्थियों को कहना चाहता हूं कि इस क्लास को लाइक ज़रूर कीजिए, जो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फॉर मोर अपडेट, और एक पॉजिटिव कमेंट ज़रूर लिखिए दोस्तों। तो आज की क्लास जो है आपके कि UGC NET के द्वारा जो आपके library science का जो syllabus है, आपका सब्जेक्ट का नाम है लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस। जो आपके सब्जेक्ट कोड क्या है, सब्जेक्ट कोड है दोस्तों आपका 59 सब्जेक्ट कोड है। अधिक जानकारी के लिए आप कभी भी जो है इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं दोस्तों।
जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका जो syllabus है, आपका जो syllabus है ये library and information science syllabus है। इस syllabus के अंदर टोटल जो है कितने यूनिट्स हैं दोस्तों, टेन यूनिट्स है, ध्यान रखना। Your syllabus has been divided into ten units. आपके syllabus को दस भागों में बांटा गया है, ध्यान रखना, ठीक है। दस भागों में बांटा गया है तो आपके जो पेपर के अंदर, तो ध्यान रखना आपके सब्जेक्ट जो है, इस सब्जेक्ट वाले पेपर में टोटल क्वेश्चन होंगे वो आपके कितने क्वेश्चन होंगे दोस्तों, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे। कितने क्वेश्चन होंगे दोस्तों, सौ क्वेश्चन होंगे। तो सौ क्वेश्चन आपके टोटल होंगे, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और हंड्रेड क्वेश्चन के जो है सौ मार्क्स होंगे। कितने मार्क्स होंगे दोस्तों, हंड्रेड मार्क्स होगा, ध्यान रखना, ठीक है। आपके सौ क्वेश्चन होंगे लेकिन एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, वो आपको ध्यान रखना है सौ मार्क्स का होगा। दूसरी बात ध्यान रखना है, नो नेगेटिव मार्किंग। आपका जो ये पेपर होगा नेट सेट का, इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, ध्यान रखना, नो नेगेटिव मार्किंग। सौ क्वेश्चन होंगे और सौ नंबर के होंगे, लेकिन नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, इसलिए आपको हंड्रेड में हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन, सौ पूरे क्वेश्चन आपको अटेंड करना है दोस्तों। तो जो आपके सौ क्वेश्चन होंगे उसमें भी मैं ये बता देना चाहता हूँ, इसमें आपके नब्बे क्वेश्चन होंगे सौ में से, वो नब्बे क्वेश्चन होंगे वो होंगे आपके लाइब्रेरी और लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के, और जो दस क्वेश्चन होंगे वो होंगे आपके अनसीन पैसेज के। ये आपके लिए बहुत खुशी की बात है दोस्तों, ठीक है ना। सौ क्वेश्चन होंगे टोटल, सौ में से आपके नब्बे क्वेश्चन ही वो लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस के होंगे, जबकि दस क्वेश्चन जो है वो आपके क्या होंगे दोस्तों, दस क्वेश्चन के जो है दो पैसेज आएंगे आपके, ध्यान रखना। पांच पांच क्वेश्चन के दो पैसेज होंगे, ध्यान रखना। तो दस क्वेश्चन ये आपके फ्री के नंबर हो गए। फ्री का नंबर का मतलब ये हो गया दोस्तों, दस नंबर के दो पैसेज आएंगे, पांच पांच क्वेश्चन के दो पैसेज होंगे, तो दस क्वेश्चन तो हो गए आपके, ये पैसेज है, ये आपको ध्यान रखना फ्री के नंबर हो गए आपके। तो दस में से दस क्वेश्चन तो आराम से आप जो है पैसेज में से ला सकते हैं दोस्तों। तो आपको ये ध्यान रखना है कि टोटल क्वेश्चन आपके लाइव टोटल क्वेश्चन जो सेकंड पेपर में आपके होंगे सौ क्वेश्चन होंगे, जिसमें ध्यान रखना है नब्बे क्वेश्चन होंगे आपके L I S. L I S का मतलब लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस, और दस क्वेश्चन जो होंगे वो आपके क्या होंगे, अनसीन पैसेज के होंगे। क्या होंगे दोस्तों, अनसीन पैसेज के होंगे, ध्यान रखना। तो नब्बे और दस कितने हो गए भाई, ये टोटल सौ क्वेश्चन होंगे आपके सेकेंड पेपर में से। तो कुल मिला के ये दस क्वेश्चन जो है ये आपके फ्री हो गए, ध्यान रखना। पैसेज आराम से कोई भी ये दस क्वेश्चन पैसेज के जो है आपको फ्री हो गए, ध्यान रखना। तो अब आपके दस क्वेश्चन तो जो है आपके दस मार्क्स के होंगे, दस हो गए। अब बाकी रहा अगर आपका नब्बे, कितने हो गए भाई, नब्बे।
अगर 90 में से अगर आपके 45 50 परसेंट भी अगर क्वेश्चन सही होते हैं जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो ये आपके कितने हो गए, 10 क्वेश्चन पैसेज के और 45 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट एलआईएस के, तो करीबन आपके कितने क्वेश्चन हो गए, 55 क्वेश्चन। तो अगर आपके 100 में से अगर 55 क्वेश्चन सही हो जाते हैं तो आपकी जो आराम से नेट क्लियर हो सकती है दोस्तों। अगर आपके 100 में से 55 क्वेश्चन अगर आपका हो जाता है तो समझ लीजिए आपकी नेट क्लियर हो जाएगी दोस्तों। क्या क्लियर हो जाएगी दोस्तों? नेट क्लियर होने की आपकी संभावना हो जाती है, ध्यान रखना। ठीक है दोस्तों, अगर आपको नेट क्लियर करना है तो आपको ध्यान रखना है अनसीन पैसेज। तो आप ध्यान दीजिए अनसीन पैसेज के जो 10 क्वेश्चन आते हैं वो 10 पूरा कर लीजिए और बाकी जो 90 क्वेश्चन होंगे 10, ठीक है ना, उसमें से आप 45 क्वेश्चन कर लेते हो और टोटल अगर आपके 55 प्लस क्वेश्चन सही हो जाते हैं तो समझ लीजिए आपकी नेट आराम से हो सकती है, ठीक है ना, सब्जेक्ट में। तो कम से कम अगर आपको नेट क्लियर करना है या सेट क्लियर करना है तो कम से कम आपको 55 प्लस क्वेश्चन आपके सही होना जरूरी है दोस्तों। कितने क्वेश्चन दोस्तों? 55 प्लस क्वेश्चन अगर आपके सब्जेक्ट में हो जाता है, फिर आपको फर्स्ट पेपर का भी हम बताएंगे, ठीक है ना। तो मिनिमम अगर आपके 55 क्वेश्चन, 55 क्वेश्चन, 55 क्वेश्चन अगर 100 में से सही होता है तो आपकी नेट आसानी से हो सकती है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, मैं यहाँ पर सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ। अगर नेट अगर आपको क्लियर करना है तो कम से कम आपको 55 क्वेश्चन आपके सही होना जरूरी है। कितने में से? 100 क्वेश्चन में से आपके 55 क्वेश्चन, मिनिमम 55 क्वेश्चन आपको सही होना चाहिए। तो मिनिमम आपके 55 है और मैक्सिमम आपको कितने भी हो सकते हैं दोस्तों। ठीक है, अगर मिनिमम 55 क्वेश्चन अगर आपके सही होते हैं तो समझ लीजिए आपकी नेट पास करने की उम्मीद बन जाती है। 55 से अगर कम हो गए आपके, चाहे चौपन, चौपन, तिरपन, तो आपका नेट नहीं हो सकता। इसलिए सब्जेक्ट को प्राथमिकता देते हुए कम से कम 55 प्लस आपके सब्जेक्ट में सही होना जरूरी है। तो मैंने बता दिया आपको, तो इस तरीके से आपको फॉलो करना है दोस्तों। अब आपके syllabus को 10 भागों में बांटा गया है, 10 यूनिट में बांटा गया है। जो पहली जो यूनिट है वो पहली यूनिट है data information knowledge and wisdom. तो पहली जो यूनिट है वो आपके डाटा, इंफॉर्मेशन, नॉलेज और कम्युनिकेशन के ऊपर जो ये पहली यूनिट है, ध्यान रखना। इसमें सीधा सवाल जो बनता है आपके, एक तो बनेगा एनकेसी, नेशनल नॉलेज कमीशन है, ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा है आरटीआई एक्ट, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है। तीसरा है प्लेगरिज्म है। चौथा आईपीआर और ये है। पांचवा आपका इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री, छठा कम्युनिकेशन और चौथा इंफॉर्मेशन साइंस, तीसरा role of information in planning और इसके बाद इंफॉर्मेशन लाइफ साइकिल। तो ध्यान रखना ये 10 पहला यूनिट के अंदर दस टॉपिक है, इन दसों टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको नेट की तैयारी करते हुए आपको दसों दसों टॉपिक आपको अच्छी तरीके से क्लियर होना जरूरी है दोस्तों। फिर मैं कह रहा हूँ, अगर आपको नेट का syllabus अगर आपके पास नहीं है तो आप हमारे ऐप से, आप हमारे जो है टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जहां पर आपको जो है ये पूरा नेट का जो syllabus आपको मिल जाएगा। फिर हम बात करते हैं दूसरा यूनिट। दूसरा जो यूनिट है वो होता है historical development of libraries in India, कि भारत के अंदर जितनी भी लाइब्रेरीज हैं उनका इतिहास क्या रहा है, लाइब्रेरी से संबंधित कमिटी और कमीशन। कमिटी कमीशन का मतलब होता है समिति और आयोग, कौन कौन से समिति है और कौन कौन से जो आयोग बने हुए हैं ये है। अब इसके अंदर ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट है टाइप्स ऑफ लाइब्रेरी, लाइब्रेरी के क्या प्रकार है। उसके बाद है कि इंडिया के अंदर कौन कौन से राज्य में लाइब्रेरी अधिनियम बना हुआ है, प्रेस जो एंड रजिस्ट्रेशन एक्ट क्या होता है, डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट और न्यूज़पेपर एक्ट क्या होता है, फिर five laws of library science है, यहाँ से एक सवाल बनता है। और लाइब्रेरी जो प्रोफेशन है यहाँ से भी एक सवाल परीक्षा के अंदर पूछा जाता है और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे, क्योंकि ध्यान रखना है यहाँ पर जो प्रोफेशनल एसोसिएशन है, चाहे नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो, नेशनल में I L A, आईसलिक, इटलीस, इंटरनेशनल में IFLA, A L A, SLIP, SLIP, S L A, role of U G C, एक सवाल इसमें से बनेगा, ट्रिपल आर एल एफ, यूनेस्को और जितने भी इंटरनेशनल एसोसिएशन है वो सारे पढ़ने पड़ेंगे। यहाँ से एक दो सवाल हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है। फिर बात करते हैं library information science in education, Bharat के अंदर पुस्तकालय और सूचना विज्ञान का शिक्षा का विकास कहाँ से हुआ, फिर लाइब्रेरी पब्लिक रिलेशन, फिर type of user, user study और यूजर एजुकेशन। ये हमेशा सवाल यूजर स्टडी और यूजर एजुकेशन में एक सवाल हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है। फिर अगला दसवां जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इस इंफॉर्मेशन लिटरेसी से एक सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है दोस्तों। तो सेकेंड यूनिट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट माने जाती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों यूनिट थ्री। यूनिट थ्री जो है आपके इंफॉर्मेशन सोर्सेस, जितने भी सूचना स्रोत है, ठीक है ना, सूचना स्रोत से संबंधित सारे सवाल बनते हैं, जिसमें एक सवाल आपके जो सूचना स्रोत के जो प्रकार है, प्राइमरी, सेकेंडरी और थर्ड। तो पहले आपको प्राइमरी इंफॉर्मेशन सोर्स जितने भी है उनको डिटेल से पढ़ना होगा। दूसरा सेकेंडरी सोर्स है, ये भी बहुत ज़्यादा डिटेल से पढ़ना होगा। और तीसरा जो टेरिटरी है, इन तीनों में से एक एक सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है दोस्तों। और छठा जो है वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, इसमें आपको बायोग्राफिकल अलग सोर्स होते हैं, बायोग्राफिकल सॉरी ये तो हो गया बिब्लियोग्राफी, बिब्लियोग्राफिकल इसके अलग सोर्स होते हैं, बायोग्राफिकल अलग सोर्स होते हैं, एजुकेशन, लैंग्वेज और ज्योग्राफिकल। फिर हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक इंफॉर्मेशन रिसोर्स, जैसे सब्जेक्ट गेटवे हो गया, वेब पोर्टल हो गया, बुलेटिन हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं डाटाबेस, बिब्लियोग्राफिक, न्यूरिक, ये सारी चीज़ें। फिर होता है इंस्टीट्यूशनल एंड ह्यूमन रिसोर्सेज, इसमें से भी एक सवाल हमेशा पूछा जाता है। और दसवां होता है evolution of reference source and web sources. जैसे जैसे नई टेक्नोलॉजी है तो ये पूरा जो थर्ड पार्ट है वो इंफॉर्मेशन सोर्स है। अब जो चौथा जो पार्ट होता है वो होता है कम्युनिटी इंफॉर्मेशन सर्विस है। ये क्या है यहाँ पर, वो तो था पार्ट थ्री स्रोत है, ये क्या है दोस्तों, सेवा है। तो रेफरेंस सर्विस ये सबसे इंपॉर्टेंट है, एक सवाल यहाँ से हमेशा आता है। अलर्टिंग, अलर्टिंग सर्विस केस और एसजीआई है, एक सवाल यहाँ से है। मोबाइल बेस्ड लाइब्रेरी सर्विस है, चाहे मोबाइल ओपेक हो, मोबाइल डेटाबेस हो, यहाँ से भी हमेशा एक सवाल बनता है। और ये फिक्स है भाई, एक सवाल फिक्स आता है। वेब 2.0, वेब 2 3.0, लाइब्रेरी 2.0, इसका क्या कॉन्सेप्ट होता है, ये सबसे ज़्यादा सवाल बनता है। और सोशल नेटवर्क है, एकेडमिक नेटवर्क है, सोशल टैगिंग, ये सारा सवाल बनते हैं। वेब है, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके ध्यान रखना यूनिट फोर में आठवां जो टॉपिक है नेशनल इंफॉर्मेशन सिस्टम नेटवर्क। जितने भी नेशनल और इंफॉर्मेशन नेटवर्क हैं, करीबन 25 नेटवर्क मैंने आपको ऐप के अंदर पढ़ाए हैं, तो ध्यान रखना 25 के 25 नेटवर्क आपको ये दिए हुए हैं, इनके अलावा आपको सारे नेटवर्क पढ़ना है। और इसके बाद ये भी इम्पोर्टेंट है इंटरनेशनल इंफॉर्मेशन सिस्टम और नेटवर्क, ये इंटरनेशनल नेटवर्क भी कई बार इनमें से सवाल बनते हैं, तो आपको ये दोनों आठवां और नौवां पॉइंट दोनों आपको पढ़ना है। और ये भी सवाल हमेशा बनता है लाइब्रेरी रिसोर्स शेयरिंग और कंसोर्टिया, और कंसोर्टिया चाहे नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये इस, इस यूनिट में से कम से कम आपको चार से छह क्वेश्चन आराम से हर एग्जाम के अंदर पूछा जाता है दोस्तों, ठीक है। अब बात करते हैं भाई इंपॉर्टेंट है यूनिट फाइव। अब यूनिट फाइव जो है वो आपका प्रैक्टिकल बेस पर होता है। प्रैक्टिकल बेस का मतलब होता है आपका जो क्लासिफिकेशन एंड कैटलॉगिंग जो है ये यूनिट फाइव है। तो यूनिट फाइव में सबसे पहले हम बात करते हैं यूनिवर्स ऑफ नॉलेज की, दूसरा है नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन हो गया, तीसरा मैपिंग हो गया, चौथा आपका कैटलॉगिंग हो गया। अब कैटलॉगिंग के अंदर हर वो छोटा छोटा टॉपिक है, और क्लासिफिकेशन में डीडीसी, यूडीसी, सीसी और इनके अलावा तमाम कैटलॉगिंग में ट्रिपल सी हो चाहे A S C R two हो। फिर हम बात करते हैं दोस्तों very important standard of bibliographic record. तो एक सवाल आपका I S B D का, एक सवाल आपका मार्क इक्कीस का, एक सवाल आपका सी सी एफ का, R D A, F R B R, ये जितने भी टॉपिक हैं एक एक टॉपिक आपको क्लियर होना जरूरी है दोस्तों। फिर आता है स्टैंडर्ड बिब्लियोग्राफिक है, चाहे I S O हो, चाहे सत्ताईस जीरो नौ, Z thirty nine point fifty, ये तमाम जितने भी स्टैंडर्ड बिब्लियोग्राफी है इन तमाम सवाल हैं। फिर मार्क 21 है, M E T S C, modes, E A D जितने भी है, चाहे इंडेक्सिंग सिस्टम हो, वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। इंडेक्सिंग सिस्टम में से हमेशा 2 से 3 सवाल परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। फिर हम बात करते हैं दोस्तों एब्स्ट्रैक्टिंग, इसमें से भी सवाल आता है, और इंफॉर्मेशन रिट्राइवल सिस्टम एक सवाल यहाँ से भी पूछा जाता है दोस्तों। फिर आता है यूनिट 6, ये है मैनेजमेंट, और मैनेजमेंट का सवाल हमेशा कम से कम 8 से 10 क्वेश्चन मैनेजमेंट से पूछे जाते हैं दोस्तों। तो पहला में हम क्या पढ़ेंगे, मैनेजमेंट के तमाम सारी परिभाषाएं, मैनेजमेंट का process, thought, school of thought हो गया। दूसरा हम आप पढ़ेंगे इंफॉर्मेशन सेंटर मैनेजमेंट क्या होता है, और तीसरा very important human resource of management हो गया, और चौथा आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट, इसके अंदर हम बजट है, उन तमाम सारे बजट के बारे में हम अध्ययन करते हैं। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में इनमें से हमेशा ये चार टॉपिक है छोटे छोटे, S W O T, P S T, P R T, C P M, ये चार है तो चार सवाल तो यहीं से बन गए। और T Q M very important topic है, यहाँ से 2 से 3 सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है दोस्तों। लाइब्रेरी बिल्डिंग फर्नीचर है, यहाँ से भी एक सवाल आता है। मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन एम बी ओ है, चेंज मैनेजमेंट, एक सवाल हमेशा चेंज मैनेजमेंट का आता है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद नॉलेज मैनेजमेंट प्रिंसिपल टूल्स हो गया। फिर उसके बाद मार्केटिंग और लाइब्रेरी प्रोडक्ट्स और सर्विस, कौन कौन से लाइब्रेरी के जो प्रोडक्ट है इनमें से ये सवाल पूछा जाता है। कम से कम 6 से 8 सवाल इस यूनिट में से हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। फिर सेवेंथ जो आपका जो पार्ट है वो है दोस्तों कंप्यूटर टेक्नोलॉजी। तो कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में पूरा बेसिक कंप्यूटर, चाहे इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस हो, चाहे सिस्टम सॉफ्टवेयर हो, चाहे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो, चाहे ट्रांसमिशन चैनल हो, I S D N, P S D N, वो तमाम जो टॉपिक प्रोटोकॉल है, वायरलेस कम्युनिकेशन है, कंप्यूटर नेटवर्क चाहे टोपोलॉजी हो, टाइप्स ऑफ नेटवर्क हो, इंटरनेट हो, web browser, triple W, email, search engine, ये सारे जो तमाम हैं वो सब किस में आते हैं, कंप्यूटर में आते हैं। Internet protocol standard H T T P, S H T T P, F T P, ये सब जो है इनको आपको बहुत ज़्यादा डिटेल से पढ़ना होगा। फिर हाइपर टेक्स्ट हो गया आपके, फिर डाटा सिक्योरिटी नेटवर्क। तो कंप्यूटर जो बेसिक जितने भी टॉपिक है इनको एक एक टॉपिक को अपन को डिटेल से पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। फिर होता है एट्थ यूनिट है वो होती है आपके लाइब्रेरी ऑटोमेशन। अब लाइब्रेरी ऑटोमेशन में लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर है, ये सारी चीज़ें, R F I D, Q R code, biometrics, ये सारी चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं। फिर डिजिटलाइजेशन में planning, selection, material, hardware, software हो गया। फिर हम बात करते हैं digital library, genesis, character, type, architecture क्या होता है। फिर डिजिटल प्रिजर्वेशन नेशनल और इंटरनेशनल में ये चीज़ें पढ़ते हैं अपन। फिर उसके बाद हम कर, बात करते हैं डिजिटल लाइब्रेरी इनिशिएटिव, नेशनल और डिजिटल इंटरनेशनल कौन कौन से लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर होते हैं, कौन कौन सी डिजिटल लाइब्रेरी होती है, उनके बारे में बात करते हैं। फिर होता है इंस्टीट्यूशन रिपोजिटरी होते हैं, चाहे आर ओ ए आर है, चाहे डी ओ ए आर है, सारपा रोमियो। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है कनेक्ट कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर। ये तमाम जो कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर जितने भी हैं वो एक एक को सॉफ्टवेयर को पढ़ना होगा। फिर हम बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसमें एक्सपर्ट सिस्टम है, रोबोटिक्स है, लाइब्रेरी में इसका क्या यूज होता है, और ऑन्टोलॉजी जिसमें R D F, R D F, ये जितने भी छोटे छोटे जो टॉपिक है इनको अपन को एक एक डिटेल से पढ़ना पड़ेगा ताकि आपका जो नेट है एग्जाम में आपको आराम से कोई क्लियर, नेट एग्जाम आपका आसानी से क्लियर हो जाए। फिर है आपका नाइन्थ जो है ये होता है रिसर्च के लिए। तो रिसर्च में ध्यान रखना आपको, मैं नीचे से शुरू कर रहा हूँ। इम्पैक्ट फैक्टर है, मैट्रिक्स है, ये सवाल हमेशा इनमें से परीक्षा के अंदर आता है। रिसर्च रिपोर्ट राइटिंग है, स्टेटिकल पैकेज है, डाटा एनालिसिस है आपके, मेथड्स ऑफ डाटा कलेक्शन है, रिसर्च डिजाइन है, रिसर्च मेथोलॉजी और रिसर्च है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से भी कम से कम आपके छः से आठ क्वेश्चन आपको पढ़ना पड़ता है। तो अपन को एक एक डिटेल से पढ़ना पड़ेगा इम्पैक्ट फैक्टर में कौन कौन से भाग होते हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि आपको बहुत ज़्यादा डिटेल से पढ़ोगे तो आपका पहली बार में ही नेट या सेट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि जो नेट का जो syllabus होता है वो हमेशा अक्सर कॉलेज लाइब्रेरियन का syllabus सेम ही होता है। इससे बड़ा syllabus क्या है, इससे बड़ा syllabus कोई हो ही नहीं सकता। दसवां जो होता है वो आपके एकेडमिक लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन सिस्टम है, पब्लिक लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन सिस्टम है, स्पेशल लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन सिस्टम है, हेल्थ साइंस library science है, कोऑपरेशन लाइब्रेरी है, एग्रीकल्चर लाइब्रेरी है, इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी लाइब्रेरी, आर्क्यूज म्यूजियम हो गया, कम्युनिटी इंफॉर्मेशन सिस्टम और information service of person of children और वेलकम. तो कहने का मतलब ये है कि आपके syllabus में दस यूनिट है, ठीक है ना। अब दस यूनिट है तो आपको तैयारी करने के लिए दस रजिस्टर आपको अलग अलग से मेंटेन करना है। मैं बार बार ये कह रहा हूँ, अगर आपको वास्तव में तैयारी करनी है, आपको निकलना निकालना है कि पहली बार में मेरा नेट क्लियर हो जाए, तो बिल्कुल आपको दस रजिस्टर आपको लेने हैं।
एक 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 यूनिट का एक एक रजिस्टर आपको मेंटेन करना है, ताकि आपको प्रॉपर आपको टॉपिक वाइज नोट्स मिल जाएंगे, आपको नोट्स बन जाएंगे तो आपको रिवीजन करना आसान हो जाएगा। और मेरा मानना है कि अगर कोई विद्यार्थी नेट का syllabus के हिसाब से तैयारी कर लेता है तो उसको जीवन में सब्जेक्ट को लेकर कोई प्रकार की प्रॉब्लम नहीं रहेगी दोस्तों। वो अगर नेट का syllabus अगर आपको क्लियर कर लेता है तो वो third grade, second grade, KVS, NVS, EMRS कोई भी वैकेंसी आराम से वो सब्जेक्ट के दम पर वो निकाल सकता है। किसके दम पर? सब्जेक्ट के दम पर आपको निकाल सकता है। जैसे अभी आप EMRS की लाइब्रेरियन की जो भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, मैं बता देता हूं जिसका EMRS में अगर वो 65 क्वेश्चन आते हैं सब्जेक्ट के, अगर उसके पैंसठ में से सब्जेक्ट के 50 प्लस क्वेश्चन सही हो गए तो समझ लीजिए उसका आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। तो जो विद्यार्थी नेट और सेट की तैयारी कर लेता है तो नेट और सेट की तैयारी करने के लिए कम से कम उसको विद्यार्थियों को चार से पाँच महीने चाहिए इस सब्जेक्ट को जो है पूरा कवर करने के लिए। तो अगर हो सकता है कि इसके पास ज़्यादा टाइम है तो ज़्यादा टाइम है तो आराम से वो तीन महीने में भी तैयारी कर सकता है। ये डिपेंड करता है उस स्टूडेंट्स पर कि वो तैयारी को किस तरीके से लेता है दोस्तों। तो अगर वो सब्जेक्ट नेट का अगर वो syllabus क्लियर कर लेगा तो आराम से अन्य कंपटीशन वो आराम से क्लियर कर पाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों। और जो भी विद्यार्थी UGC NET की तैयारी कर रहा है या फिर सेट की तैयारी कर रहा है, सबसे पहले मेरा व्यक्तिगत सुझाव यही है कि आप सभी जो है नेट और सेट का जो syllabus है उसका प्रिंट आउट निकालिए और प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रखिए दोस्तों, ठीक है ना। और जो विद्यार्थी जिसको हमारी क्लासेस ऑनलाइन स्कूल इंडिया, जिसको भी मेरी क्लासेस जो है अच्छी लगती है, मेरा कंटेंट अच्छा लगता है, उन सभी विद्यार्थियों से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप हमारा सबसे पहले ऐप डाउनलोड कर लीजिए। हमारा ऐप का नाम है दोस्तों online school India. Online school India app को डाउनलोड कर लीजिए और उस ऐप के अंदर जाने से पहले आप अपने पास एक जो है UGC NET का syllabus अपने पास ज़रूर रखिए और syllabus अपने हाथ में रखिए और ऐप के अंदर जाकर देखिए यूजीसी का नेट हमने नेट सेट का जो, जो है जो है क्लास शुरू कर दी है। आप syllabus के हिसाब से ऐप के अंदर जाके देखिए कि हमने syllabus के हिसाब से अगर आपको पढ़ा रहे कि नहीं पढ़ा रहे, तो आप बिल्कुल syllabus को हाथ में लीजिए और ऐप के अंदर ज़रूर जाके देखिए हम आपको syllabus के हिसाब से पढ़ा रहे हैं। दूसरा बात ये ध्यान रखना है कि अगर आपको मेरा कंटेंट आपको अच्छा लगता है, अगर आप हमारे साथ पढ़ना, आप हमारे ऑनलाइन स्कूल इंडिया से पढ़ना चाहते हैं तो हमने OSI for library science app download कीजिए, उसके अंदर जाकर ऐप के जाकर कुछ फ्री डेमो क्लासेस हैं वो ज़रूर देखिए दोस्तों। तो मैं जो भी विद्यार्थी जुड़ना चाहता हूं, मैं दो बातें उनके सामने क्लियर करना चाहता हूं कि जो हमने UGC NET का जो कोर्स लॉन्च किया है, तो मैं बता देता हूं, ये कोर्स जो है, पहली बात तो ध्यान रखना, ये पूरा जो कोर्स है वो आपका क्या होगा दोस्तों, रिकॉर्डेड क्लास होगा, ध्यान रखना। इस रिकॉर्डेड क्लास होगा, क्योंकि इतना बड़ा जो कोर्स है वो आपका लाइव नहीं पढ़ाया जा सकता, तो पूरा जो कोर्स है वो आपको रिकॉर्डेड क्लास में होगा। और अभी हमने 50% कोर्स करवा दिया है और ऐप के अंदर डाल दिया है, बाकी का जो 50% कोर्स है वो आपके दिसंबर से पहले पहले पूरा करवा देंगे। तो पहले चीज़ से ध्यान रखना है, पूरा जो कोर्स है वो रिकॉर्डेड होगा, ध्यान रखना। ये बता देता हूँ, यहाँ लिखा हुआ है पूरा कोर्स क्या होगा दोस्तों, रिकॉर्डेड होगा, कोई लाइव क्लास नहीं होगी, ध्यान रखना। दोस्तों इतना बड़ा syllabus है, अगर मैं डेली लाइव क्लास लेता हूं तो कम से कम पाँच महीने में ये कोर्स पूरा होता है। लेकिन जैसा कि आप सबको पता है कि मैं खुद एक गवर्नमेंट जॉब में हूं, तो लाइव लेना मेरे लिए संभव नहीं है। इसलिए मैं आपको स्पष्ट कह रहा हूं कि अगर जो भी UGC NET सेट का तैयारी करना चाहते हैं, मेरे हिसाब से उसके लिए बेस्ट होता है आपका रिकॉर्डेड बैच ही होता है, क्योंकि हमने रिकॉर्डेड बैच इस तरीके से बनाया है ताकि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई प्रॉब्लम है तो संडे को आप मेरे साथ डिस्कस कर सकते हैं। तो पहली बात ध्यान रखना है, कोर्स लेने से पहले आप एक बार सारे जितने ऐप के अंदर जाके देखो, उसके दिशा निर्देश जो है आप जरूर दिशा निर्देश जरूर पढ़िए, ध्यान रखना। पहला तो रिकॉर्डेड क्लासेस होगा, और दूसरा ये चीज ध्यान रखना, जो हमारे ऐप के अंदर जो पीडीएफ है वो पीडीएफ जो है डाउनलोड नहीं होगी, ध्यान रखना। वो पीडीएफ क्या नहीं होगी, डाउनलोड नहीं होगी। मतलब ये है कि आपको पूरा जो कोर्स है UGC NET का, जो जितना भी library science का जो कोर्स है वो आपको हैंड रिटन नोट्स बनाने होंगे। अगर आपके 10 यूनिट है तो 10 रजिस्टर आपको मेंटेन करने होंगे, ध्यान रखना। जिंदगी में एक बार कोर्स लिखना है और आपको सफलता प्राप्त करनी है, ध्यान रखना। पीडीएफ डाउनलोड नहीं होगी और ना ही उसका प्रिंट आउट, ठीक है ना भाई, नो प्रिंट आउट, ध्यान रखना, नो प्रिंट आउट। पीडीएफ का प्रिंट आउट नहीं निकलेगा। आपको ध्यान रखना है, पीडीएफ से नोट्स बनाने हैं, फिर वीडियो देखना है और हर टॉपिक के नीचे आपको क्या देना है दोस्तों, टेस्ट देना है, ध्यान रखना। तो मैं आपको इस क्लास के माध्यम से ये दो बातें स्पष्ट करना चाहता हूँ कि हमारा जो कोर्स है वो रिकॉर्डेड क्लास में होगा और दूसरा आपको पीडीएफ का प्रिंट आउट नहीं निकलेगा, आपको हैंड रिटन नोट्स बनाना होगा। क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी हमें कहते हैं हमें पीडीएफ दे दो, हमें पीडीएफ दे दो, हम पीडीएफ नहीं देंगे, ठीक है ना भाई। आपको हमारा जो उद्देश्य है आपको लाइब्रेरियन बनाना है, हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, हम भी चाहते हैं कि आप भी जो है मेहनत करके जो आगे बढ़े, तभी आप में आप जो है आप जो है जल्द सफल होंगे। बिना लिखा हुआ अगर आप लिख कर नहीं लग, आप लिख नहीं सकते हैं, अगर आप लिख नोट्स नहीं बना सकते हैं, मुझे नहीं लगता है कि आप जीवन में सफलता प्राप्त कर सकते हो, क्योंकि library science एक टेक्निकल सब्जेक्ट है। जब तक लिखोगे नहीं, जब तक आप जो है समझ समझ नहीं पाओगे, ध्यान रखना दोस्तों। इसलिए इन दो बातों का विशेष ध्यान देना है। हम रिकॉर्डेड कोर्स करवाएंगे, आपको पूरा रिकॉर्डेड क्लास होगी और आपको पीडीएफ से लिखना होगा, उसका प्रिंट आउट जो है नहीं निकाल पाओगे दोस्तों। और इसके अंदर ध्यान रखना दोनों पेपर होंगे, ध्यान रखना, ठीक है ना। इसके अंदर आपके पेपर वन भी होगा और उसके साथ आपका पेपर टू भी होगा, ध्यान रखना। क्या होगा दोस्तों? पेपर टू भी होगा। आपको इस बार एक ध्यान रखना, हमारा पूरा न्यू अपडेटेड कोर्स है, ध्यान रखना। पूरा क्या है दोस्तों? न्यू अपडेटेड कोर्स है, पूरा न्यू अपडेटेड पूरा कोर्स है। और इसमें हमने एक तरीका बनाया आपको जल्द सफल होने के लिए कि सबसे पहले आपका क्या मिलेगा, वीडियो मिलेगा। वीडियो के नीचे क्या होगा दोस्तों, पीडीएफ होगा, और पीडीएफ के नीचे हर एक टॉपिक का क्या होगा दोस्तों, टेस्ट सीरीज होगा, ध्यान रखना, ठीक है ना। हर एक टॉपिक का टेस्ट सीरीज होगा, ध्यान रखना। पहले पीडीएफ से नोट्स बना लो आप, ठीक है ना। नोट्स बनाने के बाद वीडियो देख लो, और वीडियो देखने के बाद आप क्या दे दीजिए दोस्तों, टेस्ट दे दीजिए, ध्यान रखना। तो एक एक टॉपिक मैं क्लियर करवाना चाहता हूं दोस्तों आपको। मैं ये चाहता हूं कि स्टूडेंट syllabus का एक एक टॉपिक क्लियर करें। जब स्टूडेंट को टॉपिक क्लियर हो जाएगा तो उसको कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों, ठीक है। इसी के तरीके से और उसके बाद जो है टॉपिक बाय टेस्ट सीरीज, देखो सबसे पहले हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज, ठीक है दोस्तों। क्या दे रहे हो दोस्तों? टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज हम आपको दे रहे हैं, और उसी के साथ आपको यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज दे रहे हैं, ठीक है ना भाई। यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज ध्यान रखना, हर एक यूनिट का अलग से टेस्ट सीरीज है। तो यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज है तो एक यूनिट के अंदर आपको 500 क्वेश्चन है, ठीक है ना। कितने क्वेश्चन है? 500 क्वेश्चन। तो 10 यूनिट में कितने हो गए आपके? 5000 क्वेश्चन है, जिसमें हमने करीबन साढ़े तीन हजार क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज हमने दे दी है। और पूरा जो कोर्स है वो आपको बायलिंगुअल होगा, ध्यान रखना। क्या होगा दोस्तों? बायलिंगुअल पूरा जो कोर्स होगा, ध्यान रखना, दोनों भाषाओं में, हिंदी और इंग्लिश भाषा में दोनों में होगा। लेकिन फिर भी मैं आपको यही कहना चाहता हूं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं, ये मेरे पर्सनल नंबर है, ध्यान रखना, आप कभी भी इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं इस कोर्स के बारे में, ठीक है ना। कोर्स लेने से पहले एक बार जरूर बात कीजिएगा, और जो भी कोर्स लेने से पहले जो दिशा निर्देश दिए हुए उनको आप अच्छी तरीके से पढ़ लें, और जो दो बातें मैंने बताई हैं उनको भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है दोस्तों। तो आप सभी का जो है दिल से धन्यवाद करता हूं। और जो भी UGC NET या सेट की तैयारी करना चाहते हैं, अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमने UGC NET सेट का कोर्स शुरू कर दिया है, आप कभी भी इससे जुड़ सकते हैं दोस्तों। अभी हमने 50% कोर्स अपलोड कर दिया है और उम्मीद है कि दिसंबर से पहले पहले पूरा कोर्स आपको करवा देंगे। टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज है, यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज आपको रहेगी दोस्तों। तो सबसे पहले इस क्लास को जो भी देख रहे हैं, आप तमाम लोगों से निवेदन है कि इस क्लास को लाइक कीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको फिर से कह रहा हूँ, और UGC NET की अगर आप तैयारी कर रहे हो, सबसे पहले syllabus का प्रिंट आउट निकालिए और इस प्रिंट आउट syllabus को अपने पास रखिए और syllabus के हिसाब से आपको पढ़ना है दोस्तों। syllabus हर एक यूनिट का जो भी टॉपिक है, एक एक टॉपिक को क्लियर करना है। तो जितना ज़्यादा आप डीपली पढ़ोगे उतना ज़्यादा उतना जल्दी जो है आपका नेट क्लियर होगा दोस्तों। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरीके की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं, उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।